आज हमारे जीवन की सबसे बड़ी साध जो है पूरी हुई है। शोषित, वंचित, उत्पीड़ित वर्गों के सबसे बड़े पैरोकार, महान समाजवादी नेता, बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री स्वर्गीय Karpuri Thakur जी को भारत रत्न दिलाने की मांग दशकों पुरानी है।
नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. आज पूरा देश Karpuri Thakur की शताब्दी समारोह मना रहा है, जहां एक तरफ राजधानी पटना में भव्य रैली का आयोजन करवाया गया है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की पार्टी जदयू आज भव्य रैली करने जा रही है। वहीं दूसरी तरफ आपको बता दें कि जननायक Karpuri Thakur की शताब्दी समारोह को लेकर बिहार के डिप्टी सीएम Tejashwi Yadav ने क्या कुछ कहा है, किस तरीके से उन्होंने याद किया है Karpuri Thakur को, हम आपको सुनवाते हैं उनकी पूरी बातों को।
आज हमारे जीवन की सबसे बड़ी साध जो है पूरी हुई है। शोषित, वंचित, उत्पीड़ित वर्गों के सबसे बड़े पैरोकार, महान समाजवादी नेता, बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री स्वर्गीय Karpuri Thakur जी को भारत रत्न दिलाने की मांग दशकों पुरानी है। इसके लिए लगातार हमारा दल, हमारे पिता राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय लालू जी, माननीय मुख्यमंत्री जी, कई अन्य वरिष्ठ समाजवादी नेता, मैं स्वयं इसकी मांग करता रहा हूं। और जिस हिसाब से नई महागठबंधन की सरकार ने जाति आधारित गणना करा करके जो उसी के अनुपात में 75% आरक्षण दिलाया है, बढ़ाया है, इसी के दबाव में आज इस मांग को पूरा करना पड़ रहा है। आज हमारे जीवन की सबसे बड़ी साध जो है पूरी हुई है। शोषित, वंचित, उत्पीड़ित वर्गों के सबसे बड़े पैरोकार, महान समाजवादी नेता, बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री स्वर्गीय Karpuri Thakur जी को भारत रत्न दिलाने की मांग दशकों पुरानी है।
आपको बताते चले कि केंद्र सरकार ने बीते दिन यानी कि कल जननायक Karpuri Thakur को भारत रत्न देने की बात कही है, इस बात की घोषणा की है। इसको लेकर पूरे बिहार के लोग जो हैं वो काफी ज्यादा खुश हैं। जननायक Karpuri Thakur पिछड़े अति पिछड़ों की आवाज है कि जननायक Karpuri Thakur आरक्षण को बढ़ावा उन्होंने दिया है। अगर बिहार की बात करें, खास करके बिहार के राजनेताओं की बात करें तो उनके लिए बेहद ही बड़े दिन के तौर पे आज का दिन जो है वो देखा जा रहा है, क्योंकि बिहार के जो बड़े-बड़े नेता हैं उनके कहीं ना कहीं गार्जियन के रूप में, गाइडेंस के रूप में Karpuri Thakur ने उनका साथ दिया है। और खास करके बिहार के मुखिया नीतीश कुमार तो Karpuri Thakur के ही विचारधाराओं को आगे लेकर बढ़ रहे हैं, Karpuri Thakur के ही विचारों को वो आगे लेकर आज तक चलते आए हैं। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहें News4Nation.